यह जो हकूमती बयानिया है इससे मुतालिक और बहुत सारे दो अंदरूनी बरूनी पीटियाई की सियासी मामलात उसके बात करेंगे लेकिन सबसे पहले इसको मैं ड्वेस करना चाहती हूँ यह जो नाशनल रीकनसियलियेशन की बात की है इसके पीटियाई का क्या मौकफ है और बुरे से बुरे अगर जंगी दुश्मन भी हूँ आमने सामने बैठे हूँ टेटल पर बैठकर बात की जाती है यह तो फिर पाकिस्तानी सियासित है अनुनी क्या कुछ इसका स्कोप है क्या इसका कोई फ्यूचर है यह रीकनसियेशन की बॉडी जो है इसके बनने के कोई चांसिस है तैंक यू मारे पहुत मरबानी आपकी देखे जो डायलॉग का तरवाजा कभी बंद नहीं होता पर्मनिट मनिटल बंद नहीं होता वो यूहात होती है इसके वज़ा से वो नहीं कोला जा सकता प्राब्रम यह है कि यहां इस वक्त जो हकूमत है उसमें जो एक तरवरी के एलेक्शन से उसके बारे में मेरा हल कोई दू आरा नहीं है कि वो एलेक्शन जो हो चोड़ी होया हुआ हमने अपने मैनिफेस्टों में अगर आप पड़े मैं आपको बिज़ा दूना उसमें दो जो चेप्टर्स हमने जाले हुए हैं मैंने खुदी ऑथर किया हैं वो एक चेप्टर और में से हैं टूट और रेकंसिलेशन का तूसरा है हीलिग अनेशन हम स्टॉंगी फील करते हैं कि इस इस कौम को ओंट्मेंट की जरूरत है रादे दल कि आप आप और नहीं तर चलाए यह उफर कर रहे हैं कि आप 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 के बात करें उनको उस से पहले जो उनकी इलीकल अन कोंस्टिटूशन अप्टिटूशन उसको पर करना पड़ेगा उसके बाद ही टूथ और रेकंसिलेशन की बात हो सकते जब तक सच नहीं बोला जाएगा जब तक सच को नाफिस नही weeple's party पेमलेन को बतार एक entity देखते हैं या पीपलस party की जो offer है उसको differently देखते हैं पीम Alors n की offer को differently आ ड़े मेलेन की offer देखते हैं यह इंकोई Japanese country यह तीनों जो है इसे गूदममेन जो so that date you can college करता आ やि अम्डिल propaganda पी आपके ने द्लजियं के इसे आप तर बेलेता है के या पीपिल्स पार्टी की तरफ से हमें बसा उकाथ और चल्स मिले थी एक्चली गिरावल भुट्व जर्दारी साफ की लेवल की उपर हमारे पास लोग आये थी और एक नहीं दो निक बलके बिसा उन्होंने का था था कि हम आपके साथ बैट के बात करना चाहरे हैं हम आपके और अपके बात हुएं लोग जनोंने मैंडेट चुराया हुआ है उनके साथ बात भीए हो सकती इसमस्ले कि बहुत पहले मैंडेट का चुराना वकेट करें उसके बाद हम बात कर सकते हैं लेकिन वह नहीं है करेंगे तो उसको भीका क्या आप्शिटेफल, for example, हम एक रोल, you know, प्लेइंग करते हैं, सेनारियो हम इसकी बिल्टिंग करते हैं, ये आके पहले प्रेस कॉंफिंस करें कि जी गलत एलेक्शन है, हमने गलत किया, उसके बाद ये स्टेप डाउन करें, फिर एक खला होगा, उसके बाद और गवर्मेंट आप बनाएंगे, नंबर्स उसको प्रॉड़ करने के लिए भी आपके सामने कानूनी और स्यासी चालेंजिस हैं, तो ये होगा, ये प्ले आउट कैसे करता है आप उसका हम लोगों ने जो लीगल हमारे पास आप्शन की, उनको एक्सराइस की होगा, हमारी पेटिशन से जा चुकी होई हैं, और वो बॉचिंग डाकुमेंट के साथ कही होई हैं, वो फॉर्म पॉर्टिफाइव और पॉर्टिफाइव और पॉर्टिफाइव तो उनको पर जो सच है, जो ठीक है, जहां जहां हमारी चीत है, उसको आप किंसीड करते हैं, उसके बात करना चाहते हैं, आप लोग Прमधा पॉर्म पॉर्म पार पेस तो गाथ है, जैसे मजिम उसको ठीक करें, तो एक अगर आपने हाला को ठीक करना है, तो उनके साथ बात तो करनी होगी है, लेकिन अगर उन से बात करने को तयार है, पॉलिटिकल पार्टिश के लिए सख श उनके साथ भी सख शरायत है उनके साथ भी आप डिस्पाइट जो पूरा दोर साल पे हुआ आप बात करने को प्यार है पुलिटिकल पार्टी बेनेफिशरी जरूर है इसकी मैं एग्री करते हूं लेकिन डिरेक्टली फिजिकल या कोई और कॉल्जिशन नहीं है उनकी तरफ से उनके लिए शरायदा सख्त लगती है मुक्तदरा के लिए उतनी सख्त नहीं लगती है हिए 25 30 साहा हो तरह को दिकर करें अवेशा वो डाय। के जरीए हो या इंडायॆ की के जरीए हूं कृवी nor कि लिए और बा। अर्क कर दिरिए है कर नेखें देमेज भी नी करना है, एक ऐसा इंस्टिउचन ने जिसके खिलाव अप्राइब भी नी कर सकते हैं, हमारी बिलकुल क्लियर एक अंडर्स्टैनिग है और उसके खिलाव भाब बलाड नी सकते हैं, पजय तो यहां बात करनी है, आपने उस अदारे से अपने राइच लेने हैं बगार उस अदारे को डैमज किया लेकिन अगर आप पॉलिटिकल पार्टी को अपना एलाई बनाएंगे तो क्या आप लोग बेटर जैसे हमने देखा कि नरो हुआ दोजार और फिर पॉलिटिकल क्लास है बड़ा कुछ अचीज किया उसके बाद अब आप उसको इस प्रिजम आप देखें 2008 के ऐलेक्शन जो है वो गॉलिटिकल पॉलिटिकल पॉलिटिकल अगर पॉलिटिकल आजाए वो टेक ओवर करने तो कॉंसितुचूशन की मौजूगी में उसको वालेट करना जो है ना को एक नई टिशन शुरू हुई है दो साल के असरे तक कॉंस्टिटूशन की मौजूटिव में आपने हर काम अन कॉंस्टिटूशन की किया आपकी अदालतें डिस्फंक्शनल हो गई थी और उनने कोई शुनवाई वहां किसी की नहीं है तो यह समझते हैं कि आज जो उनका होल्ड है या जिस तरीके का होल्ड है वो इससे पहले क कि इससे सियासी जमातें जो हैं बात कर लेना चाहतें वहमारे वह अमने डर्वादय अब मात कर ले हो है कि अपने जमातों के लिए उतने उपन दर्वादय नहीं लगता ये उजरपेशन करके बाट है, ये उसे तो किया हो एख लिट उजब किया हुए उससे है, एक अग कर सकते हैं, लेकिन जनों ने किया ताकि जो ये काम है, गवर्नेंस का काम है, ये पॉलिटिशन के लूपर छोड़ दिया जाए और उनको किसी outside intervention, including from the establishment, उसके बगाया, जिसका अवाम का mandate है, उसके साथ चलाएं, उस वकर फिर कोई problem नहीं है, उस वकर सब political parties आपस में बैठ सकती है, लेकि जब तक ये जो है, ये जो mandate का चुराया जाना जो है, वो अभी तक in power है, तो वहां मेरे नहीं कहाल कि हम जुरत भी कर सकेंगे के इन पार्टी के साथ बैठ के बात करेंगे, आज पिशावर हाई कोट का एक फैसला आया, वो जो मखसूस निशिस्टों के वाले से बड़ा जो सखत फैसला है, आप अमशूर आप इसको चैलेंज करने जाएंगे, कुछली अगर आम बता दें फैसला क्या है, कि बताबिक स्पीकर सुभाई असेमली खैबर पक्तूनवर सेनेट इंत Okayबाथ से कबल मकसूस निशिस्टों पर नौमनाखिब मेंबरान पे हलव लें, ये चौबी सफाथ का इसले है, उसमें कहा गया है कि मकसूस निशिस्टों पर नौमनाखिब मेंबरान को हलव लेने से से रोकना आईनी खिलाफ वर्जी है और यह 14 दिन के अंदर-अंदर KP का अजलास को तलब किया जाए तो यह अब यह स्टाटिस है क्या अजलास आप लोग तलब करने लगे हैं यह है या भी कानूनी सब्सक्राइब कानूनी उपश्टन के ऊपर जाएंगे सब्सक्राइब की अधर आपको कुछ मुक्तलिक फैसल आएगा क्या पिनिफली आप लिए केस लडने का तरीका डिफरेंट होगा पुलिटिकल फ्राटेजी डिफेर्ट होगी काड़े है एक्षिली क्या पर लिए हैं मुल्ट में उसमें लब जादा नहीं जाना चाहता है हम उमीद के उमीद लगाने के बगार भी हम जा रहे हैं कि हमारे पास option और कोई नहीं है Political Party के पास option क्या है उसके पास Parliament के अंदर है हम लड़ रहे हैं जिस तरीके से भी लड़ रहे हैं हम लड़ रहे हैं और उसके बाद मेरा निक्याल कि हम प्लिटिकल अमारे ली टान भी अगर इसके बाद रोपना चाहें तो रोक सकेगा because हमारी जो इलेक्टरेट है वो भरी पैटी हुई है और हमारे उपर जो प्रेशर है मैं आपको बता नहीं सकता कि क्या क्या है कहां कहां से किस किस तरीके से वो प्रेशर आ रहा है तो मेरी तो जो साहिब एक्तदार लोग है हमेशा, you know, I try to take a step back, you know, and ponder तो मेरी तो नहीं तो नहीं तो जा है यहीं के चीज़, मेरा खायर है कि उनको भी अपना कांटक्ट जो है उसके बारे में, you know, re-think करना चाहिए और देखना चाहिए कि मुल्क की future की तेकि at the end of the day, you, me and everybody else basically रियास्ट का interest है हमने इसी रियास्ट को defend करना है और जस तरीके से रियास्त चली है रहता हुआ हम कहाँ से शुडू हुए थे आज हम उस रियासत के आदे से काम रह गए है आज हमने और भी बहुत हुछ कुछ कम आया है हमने हमने हमीलिएशन को हमायी है या 18 billion ले ले लेते हैं, वापस कैसे करना है, कहीं से लग रहा हूँ, किसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं, या भी हम एक ख्वाइशात के उपर है, देखे, at the end of the day, हमारी commitment जो है, वो पाकिस्तान से है, वो स्टेट से है, बेसिकली, और हमारे जैसा कि मैंने अर्स किया बढ़ आपनली, मैं कोई और पालिटेशन शाहिदा ऐसे बात ना करे, वो दरवाजे हमारे कुले हैं, जब भी चाहेंगी हम बैठने को त्यार है, जो सवाल है आपका कि क् पिकली है, वो नहीं पिकली, to be honest about it, मेरे खाल में नहीं, नहीं पिकली, और इसके इंकानात है, कोई रापता हुआ है, चले बात तो, डेड लॉक तो वह आता है, जहां पे आप गुफ्तबू कर रहे हो, बात आगे नहीं बढ़ रहे हो, क्या गुफ्तबू तो हुई है, प की, कैसे करते हैं, कब करते हैं, I'm not, मेरे पास कोई ऐसे हकायक इस वकत मौझूद नहीं है, उनके थूरू भी कोई परपेगाम रसानी नहीं हुई, जिक शुरू में प्रेशर था, आप पर और वह वैसी प्रेशर थे जैसे के नवाश्री के उपर थे और रदारी साथ के उ हमारा जो स्काम से वो इसके खिलाफ है, हम चाहते हैं कि जी, इस मुल्क में खुदा की जात के बाद वो अवाम है, और अवाम के ऊपर छोड़ दीजिए, आप बीच में से हट जाएं, आपकी और कमिटमेंट्स बढ़ी हैं, आप कॉंस्टिक्यूशन में आपका एक रोल है इस मुल्क को डिफेंट करना एक बहुत बड़ा फरीज़ा है और बहुत बड़ा चैलेंज है आपके लिए, तो आप उसमें ना जाएं. मुलाना साब के साथ बैटने का पैसला कैसे हुआ? मुलाना आपका रेट अगवारा है, फिर ले दे करेगा, फिर बड़ाएंजेंगी बच्क पालिस बातचीत करनी है, नहीं करनी है, वो एलाइब बन सकते हैं, नहीं बन सकते? JUI के साथ पीछे आई का एक जो मिस्ट्रस्ट का रिष्टा जवाब बहुत पुराना है और वो मिस्ट्रस्ट वक्त के साथ साथ बढ़ा हुआ है इसके बावजूर पार्टी के अंबर कुछ ऐसे लोग थे असर्ट कैसल साथ इस पान अफ़ान है और वो मिस्ट्रस्ट पार्टी को चोड़के बाकिस सब के साथ आप आप आची कर सकते हैं मेरी तरफ से पूरी इजाज़ अताब की किये असर्ट कैसल साथ इसको इनिशेट किया लेकिन मेरा खाल है कि पार्टी के अंदर जो रिजेंटमेंट है उनके बारे में और इसी तरह से जो उनकी पार्टी में हमारे बारे में जो रिजेंटमेंट है वगयरा वगयरा उसकी बेसिस के उपर एक यह जो मिस्ट्रस्ट है मेरा जाती खाल है कि उसको अबूर करने में भी बहुत पक्त लगेगा कर दो दोनों को ब्रीफ किया गया और इड दोनों ने का कि छीक है जो प्लिटिकल कमेटी आपकी वो डिसाइड करें कि आपने करने करने करना मेरी जाती फ्रेसर्ट वो मैं आपके साथ शेयर कर लगता हूं मेरा नहीं ख्याल कि फर टाइम बिंग हम जैई-उय के साथ कोई दीन कर सके है मेरा क्या है कि जरी तरफ सी मॉइक डूसे का प्रेशर है मेरा क्याल कि पद़्ी तार्ट पर अगर का जाएके वो दर्वाजय को लें तरो दर्वाजया हànा बदो गए्いきए dop ने में छेए आ गैर लगता है चांसे उसके जो है रैंकि इन्फो बहुत रहा है अगर यह जो मरवत साव है आपकी जमात के अंदर अब मुझे लगता है कि हर कुछ अपने बार वो कुछ स्टेटमेंट देकर मुझे आप से सवाल पूछना पढ़ता है। आपकी पार्टी के लिए भी प्रॉब्लमाटिक होता है। तो वह उनकी वो कह रहे है मेरी जाती राय थी। जाती राय वो बहुत दफा देते हैं फिर उसके बाद बैक्टरक करना पड़ जाता है। क्या मेकनिजम है आपकी जमात में जाती राय और पॉलिजी के बीच में पड़ ये जाती राय राय भाशाएं। तो वह जाती राय पॉलिजाओं कमें सब्सक्राम उलिए सब्सक्राइब अधाएं। लगए जैसे के वह प्रटी की पॉशिशन सब्सक्राइब कर ऊपड़ी तो हमें वह इन आपको पाकिस्तान को उनके हमारे दौर में हल्प करने में है और उनने का कि ऐसा कोई ऐसी कोई हकीकत नहीं प्योर हकीकत है भी नहीं है ऐसी कोई लेकिन यह कि आपसुलूटली राइट कि इसकी वज़ा से पार्टी सफर करती है in terms of perception, public perception. तो इसकी कोई बात करें आपकी जमात के अंदर बैठके एक पार्टी डिसिप्लन होता है, बाकी जमातों में भी होता है, मैं देखती हूं कि लोग आउट ऑफ पार्टी पॉलिजी बियानात देते हैं, ठीक है तो इसको ऐसे समझा जाए कि ठीक है वो एक है शक्सिया जो अप और हाई तरीके के साथ उनसे बात की गई है, कि यह वो ऐसे ऐसे मसायल हैं यह इसे इशू है जिन को किया पार्टी प्लाटफॉम्स की ऊपर जिसना बरसी बात कीजिए हमारी कोई की है हमारी प्लिटिकल कमेटी है उसके रेगलर इसलास होते है आज सो घाई का इंट का मीट कर सकता यह बहुत पुश्किर हो जाएगा पर्टी इस किसम का खास कर इस पोलराइट सिटुएशन में हम इस किसम का डैमेज वह वह बरदाश्ट नी कर सकते हम सोच रहे हैं कि हम साओधी मैस्टर को मिलेंगे भी जाके उनको कॉल आन करेंगे और प्रेशन नी जाता है कि हमने उन से बात की हैं हमने उने समझाया है कुछ असे बात एक और प्लाट फॉर्पर खुल के बात करने का वह मैं करता हूं जब भी बात हुटी है कोई controversy होती है या कोई ऐसा contentious issue होता है हम लोग सब अपना अपने राय देते हैं लेकिन बाहर निकलते हैं तो then it is one voice and that is PTI voice यह एक principle है इसको हमें सब को अभाइब करना जाए Inter-party elections का क्या status है आप बीश में बहस थी कि वो party election होंगे वो results submit करवाएंगे फिर वो सुनी तहरीक के साथ आपका हतम होना है इत्याद वापिस शामिल होना है उसके कानूनी अपने रस्ते बड़ी debate थी किदर रह गया इसके आगे process क्या हो रहे हैं कहां तक को अपार्टी का पैडल election commissioner भी हूं पार्टी के election भी मैंने करवाएं हैं हमें party को election commission को submit किया हुए तक्रीबन तीन महीने हो गए हमे जिकर किया है और हमने यह decide कि मंडे को हम दुबारा तो नहीं बलके चौती या पांच वी तो हम election commission के दफ्तर जाएंगे और उनको याद धिया नहीं कराएंगे कि आपने हमारे last time जब गए थे गोहर साब गए थे और रेंट गया था उनके साथ गया था तो उनके साथ गया अब आनदी चीफ election commissioner has seen the results or कोई problem नहीं है और हम आपको बहुत जल्ट लेटर issue करतेंगे नहीं हुआ फिर गये नहीं हुआ नहीं हुआ पिर गये नहीं हुआ नहीं हुआ पिर गये नहीं हुआ नहीं हुआ अम एन रखल चौती तफ़ पांग जा रहे है या जो जिसका से पर तो मेरा खाल है कि हमारा स्थिंबल नहीं देना चाहते हुआ है चुछ कि हमारे जिसलिके से इलेक्शन कंडक्ट किया गया है उसमें पर यह वाइणी स्टैच अफ मैंडियो प्रॉब्लम नहीं ने कल सकता तो इसके वह उल्ट कर रहे हैं जब यह तमाम प्रिजज़ को तो गर अखाल है कि हमें उसके बात बने जाना चाहिए। अधालती मामला है और ये अधालत को जो उन्होंने नोट लिया हुए हम ये फील करते हैं कि इसको डिले नहीं करना चाहिए। क्योंकि अभी सुपीम जुडिशल कांसल को उन्होंने वो एंटी करॉप्शन जजज जो है उनके बारे में भी उन्होंने पीटियाए के फेवर में दो तीन चार पैस्टे की हैं और उन्होंने उनके खिलाब जो है वो कंपेंड दे दिये। जुडिश्य को मैं स्ट्रॉंग्ली बिलीव करता हूँ यह मेरी जाती राय भी है मेरी पार्टी की राय भी है जहां रूल अफ लाव नहीं होगा वहां तरखी नहीं हो सकती, बहां दिमार्करी नहीं पनग सकती। शोडिश्री को ये रिय difference …-क शोडिकल मौन में बहुत कश्क हरा लिए है हमें, मेरा ख्यार है कि उनको अपनी स्पेस जो है वो रीक्लेम करनी होगी और पौरी तॉरकें बगार किसी वक्त जाय करे कीडियों कि जूचिरी के बगार जो है ौर यासुप का धांचा जो है वो फोटा हो जाता है और इसको फ़र दधाँचा लेकर हम चालते हैं, जादा में बैट के इस मौमले को हल करना चाहिए और जल्दी बगार वकत आया है यह हमारी बहुत कि इसको करें नवाश्य साब का जो क्यांप है पीमलन के अंदर बार बार सिग्नलिंग कर रहा है एलेक्शन की अपनी साख के हवाले से भी कि आपनी सुना होगा राना सिना अल्ला उनके सब स्टेट्मेंट्स on the record है मैं सिर्फ अपने ओडियन्स के लिए इसको थोड़ा सा जमा कर रहे हैं इस पूरे बहुत को क्यों ये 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 क्यों सिंग्नलिंग कर रहे हैं आपका क्या खाल है कि वह बात कर रहे हैं जो आप बात कर रहे हैं, बीट बीड में धिक झाल सु के थीड़ा को उनको यह नहीं को पता है और जो फीलिंग घुझ अटी Sc kill P прाणिस करके यह लाया जिया था जिए इने प्रामस कर ड़ा है भी आओजिडन को यह दिखने कुछ है यह सब diu q w जाती है, कहां बैठती है, वो वक्त बता देगा और बहुत जल्दी बता चल जाएगा, तो एक आपने देखा होगा, कि वो एक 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 पार्टी बनने का सोच रहे हैं, कि जी मेरे साथ से आती है, और बुस भी बात करें, जो आप करें, हला है यह वो समझते हैं, कि उनका आपने नजर आ रही है, बिल्लकुल कंट्रास्टिंग आ रहा है, जो कि वो कहते हैं, पार्ज़ जावेड लतीज साथ का मसला है, जावेड लतीज साथ विर्चुली एक्स्टाइट होचुके होँए पार्टी से, इसलगत उनकी पॉसिशन पार्टी में नहीं है, लेकिन व मौमलात खंबीर है, वहाँ कुछ लड़ाई के अनासर वो सामने आ रहे हैं, पास्टाइट अच्छा कुछ आपके आखरी जन सवाल आता है, पीटे आई के लोग हैं जिन्होंने के वापिस पार्टी के अंदर इंक्लूजन के फैसले होने हैं, क्या ये फैसले फाइनल हैं, पार्टी में वापिस आ चुकी है, ये अभी पैसला होना है, ये फैसले होने हैं, ये फैसले खान साब करेंगे, बाकि ये सब लोग अपना-पना स्यासी जनादा लेके हमारे दर के ओपर बैठे हुए हैं, जी हमें कुछ भीग डाल दीजिए हमारे कश्कोल में, तो ये खा ये अगर दालनी हैं तो किसको डालनी हैं किसको नहीं डालनी है, दो हिस्से हैं ये मैं क्लेरी बता दूँ, दो किस्सम के लोग हैं वहाँ, कुछ लोग हैं, जो कि जोनों ने जब उनको अंडर प्रेशर, आफ्ट बिन टॉर्चिए और बार्टी चोड़ी तो जरूरी था लेकिन पार्टी कर खिलाब को ब्यान नहीं हमारे साथ कंटे क्यूंच पर सी Самवाइफ अलब है तो इनके बारे में एक लेवल अबव क कृति है और स्वाश्डिन में इनके वापरी वुक्रॉप इनके साथ ज्यादा है तो सवार से पार्टी ने क्या रिजिस्सन्स है कुछ लोगों के बारे में definitely a sympathy factor मौझूद है जो के जिनको का गया मुस्टेक में आपका नाम लिया है मलेका अपकारी का नाम है शीरी मजारी का नाम है वो भी देखिया है उनके साथ जो है वो भी आपने देखा हुए सारा कुछ देखा हुए लेकिन कुछ लोग जो है उनके बारे में बहुत strong feeling है जिके उनको पार्टी में वापस नहीं ले रहा है यह दूसरी बात है एक बहुत बड़ा factor है and I must share it with you पिछले दो साल जो हमारे उपर बहुत बश्किल गुज़रे है लेकिन इस दो साल ने एक बहुत बड़ा काम किया है पार्टी के जो पार्टी की ideological base थी ना वो restore हो गई है वो ideological base थी है वो strong हुई है और restore भी हुई है अब उन लोगों ने देखिए इस वकिए जो नैशनल इसेंबली में हमारे जो 50% लोग हैं 50% लोग है वो 30 है अबरिजन की 30 यह नई बहुत ने टेक ओवर की है और इन की तरफ से बहुत resistance है और उन लोगों की तरफ से बहुत resistance है कि नोने sacrifice कि एपिसे दो साल में जिनकी businesses तबा हुई है जिनकी चादर से चादर से चादर से तबढ़ है तो इस अब जो बी होगा आज साथ बहुत श्क्रीए रोग वसंचारत माई साथ मौजूद थे तारे मुश्किल सववल